प्रधानमंत्री के नेतृत्व में हुई कैबिनेट की बैठक में एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है, जिसमें यह निर्णय किया गया है कि सभी ग्राम पंचायतों तक सहकारिता की सोसाइटी खोली जाएगी। इस वक्त मेरे साथ बातचीत के लिए मौजूद है केंद्रीय सहकारिता राज्य मंत्री BL Verma जी। सर, क्या निर्णय लिया गया और इसका फायदा आम जनता को किस तरीके से होगा?
आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कल कैबिनेट में निर्णय लिया है कि आने वाले पाँच वर्षों में प्रत्येक ग्राम पंचायत स्तर तक हम दो लाख कोऑपरेटिव सोसाइटी, वो पैक्स की होंगी, सहकार आपकी मत्स्य की होंगी या डेयरी की होंगी, इस प्रकार से कोई ग्राम पंचायत ऐसी न बचे जहां पर सहकारिता मजबूत स्थिति में न हो। हम 25 प्रकार के कामों के साथ बहुउद्देशीय पैक्स बनाने का काम करेंगे। तिरसठ हजार पैक्स के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने 2516 करोड़ रुपए की व्यवस्था उनके कंप्यूटरीकरण के लिए भी किया है। तो सहकार से समृद्धि का जो विजन है आदरणीय प्रधानमंत्री का, वो निश्चित रूप से सहकारिता के माध्यम से हम पूरा करेंगे।
सर, ग्रामीण जनता को इसको किस तरीके से फायदा होगा, क्योंकि सोसाइटी से काफी लोग लोन भी लेते हैं और तमाम सारे अन्य काम भी करते हैं।
देखिए, अब केवल अल्पकालीन लोन या खाद और बीज का ही काम सहकारिता नहीं करेगी। 25 प्रकार के काम यानी बहुउद्देशीय हम पैक्स बना करके उनको पानी के वितरण से लेकर के गैस एजेंसी से लेकर के जो काम वहाँ पर वो कर सकते हैं सहकारिता के माध्यम से उनको करने का काम करेंगे। अभी कुछ दिनों पहले IT के हमारे आदरणीय मंत्री जी माननीय अश्विनी वैष्णव जी के साथ में हमने समझौता हस्ताक्षर भी किए हैं। तो जन सेवा केंद्र जो हमारे खुले हैं उन जन सेवा केंद्रों का काम भी हमारे पैक्स सोसाइटी कर सकेंगे। इस प्रकार से लगातार हम सोसाइटियों को सहकारिता को मजबूत करने का काम कर रहे हैं।
इससे अतिरिक्त एक सवाल है, उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव होने हैं, जिसको लेकर कभी ये कहा जा रहा है कि अप्रैल में निकाय चुनाव हो जाएंगे, पूरी रिपोर्ट जो है वो तैयार कर ली गई है लगभग।
आ, मेरी जानकारी में पूरी तरह से नहीं है, लेकिन हम चुनाव के लिए जब भी जो चुनाव होते हैं तो हमारी पार्टी पूरी तरह से तैयारी रखती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता एक ऐसा कार्यकर्ता है जो बूथ स्तर पर लगातार तीन सौ पैंसठ दिन काम करता है। इसलिए कभी भी कोई भी चुनाव होते हैं पार्टी गंभीरता के साथ हम कार्यकर्ताओं के बल पर चुनाव लड़ते हैं और विजय दर विजय हम प्राप्त करते जाते हैं।
सर, इसके अलावा और सवाल है कि जिस तरीके से मदरसे का सर्वे उत्तर प्रदेश में हो रहा था, काफी विरोध भी देखने को मिला था, लेकिन सरकार एक बार नेपाल बॉर्डर पर जो तमाम सारे मदरसे स्थित हैं उसकी एक बार फिर से जांच कराएगी, क्योंकि वहां पर कुछ संदिग्ध लग रहा है।
देखिए, अगर संदिग्ध कुछ है तो उसमें जांच होनी ही चाहिए और जांच होने के बाद में अगर कोई चीज़ इस प्रकार की पाई जाती है उस पर कार्रवाई होती है।
सर, एक आखिरी सवाल है, चूंकि लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियां चल रही हैं, BJP भी लगातार तैयारी कर रही है, अब ऐसे में खबरें आ रही है कि BJP अपना इंटरनल रिपोर्ट तैयार करे जिसमें सांसदों की लोकसभा क्षेत्र में उपस्थिति, उनकी लोकप्रियता, सोशल मीडिया पर सहभागिता, केंद्र सरकार प्रदेश सरकार की योजना, इन तमाम सारे पैमानों को अब परखा जा रहा है।
ये संगठन और सरकार के विषय रहते हैं, जिस स्तर पर जिनको जो समीक्षा करनी है वो करेंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जन जनप्रतिनिधि अपनी पार्टी के जो निर्देश मिलते हैं उस तरह से काम करते हैं और मुझे लगता है कि आने वाले समय में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने परचम फहराने का काम किया है, उससे भी ज़्यादा प्रचंड बहुमत के साथ हम 2024 में फहराने का काम करेंगे।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए केंद्रीय सहकारिता राज्य मंत्री BL Verma, जिनका कहना है कि जिस तरीके से BJP के तमाम सारे सांसद अपने क्षेत्रों में कार्य करते रहते हैं, आगे आने वाले चुनाव में उससे भी ज्यादा सीटें हम इस बार जीतेंगे। कृष्ण धर्मधर के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।